हेलो एवरीवन स्वागत है आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWT चॉप में वेकेंसी बहुत सारे सब्जेक्ट में है सैलरी भी जो है नोटिफिकेशन में मैंचन की गई है 47600 तो बेसिक पे ही रहेगी 151,000 तक जो है यहां सैलरी जाएगी तो ओफिशल वेबसाइट पर जो है नोटिफिकेशन को पूरा चेक करेंगे सब्जेक्ट देखेंगे कैसे अप्लाए करना है सारा प्रॉसेस समझेंगे टोटल 3069 वेकेंसी है जो की कैटिगरी वाइज बाटी गई है जिसमें 1703 तो जनरल कैटिगरी की है इसमें पंजाबी सब्जेक्ट है तो यह पूरा चार्ट जो है आप देख सकते है वेकेंसी कहां से जारी की गई है तो वेकेंसी आई है हर्याना पॉब्लिक सर्विस कमिशन की तरफ से एड़टीज में नंबर ध्यान में रखना है 18-237-2024 क्योंकि बहुत सारे विग्यापन आ जाते हैं तो कन्फ्यूज हो जाते हैं नोटिफिकेशन जब हमने चेक करना होता है नेम आफ दे पोस्ट है है पीजीटी पोस्ट ग्रेजुट टीचर की वेकेंसी है जितने भी सब्जेक्ट में है ये वेकेंसी और ये जो है हर्याना कैडर और मेवात कैडर के अंतरकत ये वेकेंसी आई है डेट और पब्लिकिशन आप देखें 23 जुलाई 2024 का नए अडवर्टीजमेंट है ओपनिंग डेट 25 जुलाई 2024 से आवेदन आप कर पाएंगे क्लोसिंग डेट जो है 14 अगस 2024 है आप चलिए देख लेते हैं अलिजिबिटी हाव डू अप्लाई तो यहाँ पर जो है hpsc.government.in इस पर जाकर जो है आप लोग अप्लाई कर सकते हैं अब चेक कर लेते हैं क्वालिफिकिशन क्या कह रहे हैं ये देखिए क्वालिफिकिशन के लिए इन्होंने कहा है बहारी राज्य के कैंडिडेट जो है यहाँ पर आविदन तब ही कर पाएंगे जब उनका H-Tat clear होगा हर्याना Tat अगर आपने clear किया हुआ है आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं साथ में यहाँ पर लिखा है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे ठीक है उसके बाद subject में qualification जो है post graduate teacher biology में MSc, zoology, botany, bioscience, biochemistry, genetic, microbiology, plant physiology, biotechnology, life science बहुत सारे subject हैं इसके अंतरगत अगर आपने इसमें master degree किया हुआ है और B.Ed किया हुआ है तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं percentage है ऐसा कुछ भी नहीं है कितनी भी percentage आपकी रही हो इसी तरीके से सभी में है कि आप जो है master degree आपके subject में और B.Ed selection कैसे रहेगा तो selection जो है यहाँ पर exam रहेगा vacancy जो है हर्याना public service commission की तरफ से है permanent सरकारी नौकरी है तो इसमें जो है exam जरूर है screening test होगा total number of MCQs आपके 100 रहेंगे तो घंटे slaybers जो है subject wise अलग दिया हुआ है यहाँ पर important चीज और देखें आप यहाँ पर आपका जो exam रहेगा तो किस language में रहेगा हिंदी इंगलिस दोनों में केवल इन subject में रहेगा commerce, economics, fine art, geography, history, music, physical education political science, psychology and sociology ठीक है बाकी जो subject हैं जिससे biology है chemistry है, home science है, maths है, physics है यह केवल English language में ही आएंगे exam तो होगा ही साथ में interview भी रहेगा और interview को जो weightage रहेगा वो 12.5% रहेगा अब देखें यहाँ पर scale of pay salary आप देखें काफी अच्छी salary है 47,600 से लेकर 151,100 इसके अलावा जो है, जो सरकारी भत्ते हैं वो time to time मिलेंगे तो अब जो है अगर आप यहाँ पर estate clear किये हुए हैं तो post graduate teacher बढ़ने के लिए बिल्कुल तयार अपने आपको करें syllabus आप देख लें नीचे syllabus दिया हुआ है age limit जो है 18 से लेकर 42, 18 to 42 year तक के candidate apply कर सकते हैं भारत में किसी भी राज्य के candidate हैं बिल्कुल यहाँ पर लिखा हुआ है जरूरी नहीं है कि आप हर्याना के ही है तो ही form apply कर पाएंगे बस आपका estate clear होना चाहिए आयू सीमा में छूट भी है जर्नल कैटिगरी 42 2 year तक के candidate apply कर पाएंगे और इसमें आयू सीमा में चूट जो हर्याना के हैं SC 5 साल की है backward classes है 5 साल की है और PWBD हैं उनको भी 5 साल की चूट है woman candidate जो है unmarried woman है उनको 5 साल की चूट है video है उनको भी 5 साल की चूट है तो 5 साल की जो है यहाँ पर आयू सीमा में चूट दी जा रही है reservation जो है वो बिल्कुल इसका benefit जो है जो आरक्षित वर्ग है उनको मिलेगा और भी important चीज जो कि आपके जानने के लिए हमने age देख ली qualification देख ली salary चेक कर ली और number of vacancy subject देख लिए ठीक है last date जो है वो 14 अगस्त है ध्यान में रखना है यहाँ पर देखें application fees application fees जो है बिल्कुल अधिक दिया है बहुत अधिक है male candidate general category के या backward classes के है या all category of other state के है तो 1000 rupees है यहाँ पर fees female candidate सभी female candidate यहाँ पर 250 rupees है ठीक है चाहे वह हर्याना की है यह हर्याना से बहार राज्यकी है यहाँ पर बिल्कुल पस्ट है for female candidate of all category of other states 250 बाकी जो है male candidate के लिए काफी अधिक है application fees यहाँ पर male female candidate अगर SC, BC, ESM category के है हर्याना के तो उनकी भी 250 है EWS की भी 250 है PWVD की कोई थीज नहीं है तो सभी महत्वपूर्ण जानकारी मैंने आप लोगों को दे दी है application form में आप लोगों को upload करना है scan photo, signature degree आपकी education qualification और बाकी आपके और certificate ठीक है तो यह सब जो है अगर आप आवेदन करेंगे तो सारी चीज़ें ध्यान में रखना है यह 14 दिये हुए है आप लोगों को scan copy आपको upload करनी है application form फिल करते समय तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है तो वेकेंसी जो है काफी अच्छी है क्योंकि permanent है government job है और salary भी जो है इसमें काफी अच्छी मिलने वाली है official website का link आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे description box में मिल जाएगा बाकि आप लोग जो है यहाँ पर screenshot ले सकते है hpsc.government.in advertisement number ध्यान में रखना है advertisement number है 18-37-2024 मिलेंगे next वीडियो में thank you